कल मेरे एक सब्सक्राइबर ने हमें बताया कि सर मैंने एक लोन कंपनी से लोन लिया, उसमें ना तो किसी प्रकार का सिबिल चेक किया गया और ना ही किसी प्रकार का इनकम प्रूफ मांगा गया, सिर्फ आधार कार्ड मैंने उनको दिया और मुझे Instant लोन मिल गया। तो फ्रेंड मैंने जब उनसे स्क्रीनशॉट मांगा तो उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट भी भेजकर दिखाया कि बिल्कुल सही बात है और ऐसा लोन ऐप्स प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, लेकिन ज़्यादातर क्या होता है लोगों को पता नहीं होता है। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपका CIBIL Score नहीं है, ठीक है, आपके पास जो है अदर कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं है, इनकम प्रूफ नहीं है, बैंक स्टेटमेंट नहीं है और अगर आप अर्जेंट में लोन लेना चाहते हैं तो ऐसा भी एप्लीकेशन है जो आपको सिर्फ एक मिनट के अंदर लोन प्रोवाइड करवा देता है। तो फ्रेंड अगर आप इस पूरा वीडियो को देख लेंगे तो आप भी ये सीख जाएंगे जो किस प्रकार से without income proof, without bank statement दिए हुए, विदाउट किसी जो है सैलरी स्लिप दिखाए हुए, बिना मतलब CIBIL Score का कैसे लोन लिया जाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल वेल नोटिफिकेशन को बेल आउट करना ना भूलिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर लगातार इस प्रकार की इंफॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवाता हूँ। तो फ्रेंड जैसे ही मुझे सब्सक्राइबर ने बताया, मैंने एप्लीकेशन को डाउनलोड किया और मैंने ट्राई किया। तो ट्राई किया तो मुझे यहाँ पे जो लोन अमाउंट मिला वो कितना का मिला, पैंतीस सौ का लोन मिला। और ये जो पैसा है मुझे सिर्फ दो से तीन मिनट का टाइम लगा प्रोसेस करने में, सिर्फ आधार कार्ड का फोटो अपलोड किया और पैसा सीधे मेरे बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर हो गया, ठीक है। तो ये मैं आप लोगों को बताऊंगा जो कैसे कर कर आपको अप्लाई करना है, कैसे कर कर लोन लिया जाता है, पूरा डिटेल्स में बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन को मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ तो एप्लीकेशन यहाँ पे चार स्टेप आपको कंप्लीट करने के लिए बोलता है। पहले स्टेप में आपको क्या है, आइडेंटिटी वेरिफिकेशन आपको यहाँ पे करना है, जिसमें आपका जो personal इन्फॉर्मेशन है उसको यहाँ पे डालना है। फिर पर आपको यहाँ पे contact details and bank details, इतना चीज़ डालने के बाद आपका यहाँ पैसा है सीधे आपके बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाता है, ठीक है। कोई भी आधार कार्ड में जो है आपका मोबाइल लिंक हो ना हो इसको मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पे फोटो लग रहा है, ई KYC आपको करना नहीं है। Instant ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। एप्लीकेशन का नाम देखिए अपवर्ड Personal loan App. अब देखिए अपवर्ड जो एक लोन कंपनी है जो कि एनबीएफसी से रजिस्टर है और वो एक ट्रस्ट लोन एप्लीकेशन, लेकिन ये जो लोन कंपनी है ना ये एक फेक लोन ऐप्स है। अब देखिए इस कंपनी से अगर आप लोन लेते हैं ना तो इजी वे में आपको लोन मिलेगा। इजी वे में मतलब कहने का मतलब क्या है ना, आपको यहाँ पे अदर कोई डॉक्यूमेंट्स मांग रहा है और ना ही ये कंपनी सेव है, ठीक है। इसमें आपको कितना दिन का लोन मिलेगा, तो आपको सात दिन का लोन मिलेगा, सात दिन का, मैक्सिमम सात दिन का। अगर आप यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाऊं जो कि मैंने लोन लिया है आप लोगों को, यहाँ पे देखिए लो मैं लोन अमाउंट मैंने लिया है सात दिन का, ठीक है। और ये जो पैसा है मेरे बैंक अकाउंट के अंदर कितना रिसीव हुआ है पता है, अट्ठारह सौ। और पेमेंट मुझे कितना करना है सात दिन के अंदर पैंतीस सौ। अब मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि आखिरकार ये जो लोन ऐप्स हैं इतना ज़्यादा हाई इंटरेस्ट पर लोन क्यों प्रोवाइड करवाता है। तो ये जो ऐप्स है ना, ये एनबीएफसी से रजिस्टर नहीं होते हैं, चाइनीज ऐप्स होते हैं। अब चाइनीज ऐप से लोन लेने का मतलब होता है एक रिस्क भरा काम करना। ऐसे ऐप से आप तभी लोन लें जब आपके पास फेक कॉन्टैक्ट लिस्ट है, ठीक है। आप सोच रहे हैं कि आप उसका पैसा चुकाना नहीं है, तब जाके आपको लोन लेना है, क्योंकि ये जितने भी loan ऐप्स है ना, जैसे ही आप अपने मोबाइल फ़ोन पर इंस्टॉल करते हैं, आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट, आपका गैलरी, ये अनेक प्रकार का डाटा को अपने पास सेव कर लेता है। और जब सेव कर लेता है तो वो क्या करते हैं, आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट पर कॉल करते हैं, आपको भी परेशान करते हैं, काफ़ी ज़्यादा हरासमेंट करते हैं। इसीलिए जो भी मेरा सब्सक्राइबर था, जिसको भी लोन मिला है, मैंने उनको एक ही बात बोला कि भाई अगर आपको पैसे की इतना ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट है तो आप एनबीएफसी रजिस्टर कंपनी से लोन लीजिए, जहां पे लोन आपको जल्दी मिलेगा, लो इंटरेस्ट पर मिलेगा। अगर मान लीजिए जाए कि तनिक आपको देरी भी हो रहा है लोन पेमेंट करने में, फिर भी आपको खास दिक्कत नहीं होगा। लेकिन ये सात दिन वाला loan app से आपको लोन नहीं लेना है, और उन ऐप से तो बिल्कुल नहीं लेना है जिनका एक popular application already play store पर अवेलेबल है, और उसी नाम से सेम एप्लीकेशन यहाँ पे भी आप लोगों को दिखा रहा हूँ। देखिए, अपवर्ड के नाम से एक एप्लीकेशन पहले से है और ये सेकेंड एप्लीकेशन है जो लोगों को यहाँ पे क्या बना रहा है, बुड़बक बना रहा है, बुड़बक, ठीक है। और बुड़बक बना के यहाँ पे लोन प्रोवाइड करवा रहा है। अब देखिए, मैं यहाँ पे अपवर्ड अगर लिखूंगा, यहाँ पे अपवर्ड लोन लिखकर अगर सर्च करता हूँ तो ये जो एप्लीकेशन है ये ओरिजिनल है, quick instant personal loan Upward. और इसका डाउनलोड की बात किया जाए तो यहाँ पे मैं दिखाऊं आप लोगों को चल के, तो एक मिलियन है। अब इसी चक्कर में लोगों को समझ नहीं आता है कि कौन सा loan app सही है और कौन सा गलत है, और यही मजबूरी का फायदा ये जो फेक लोन ऐप्स हैं उठाते हैं। तो जिन भी लोगों को ये लग रहा है कि यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स तो लग नहीं रहा है, और ना आधार कार्ड में कोई वेरिफिकेशन हो रहा है, ना पैन कार्ड में वेरिफिकेशन हो रहा है, ना ही income proof, bank statement, salary slip, ITR, कुछ भी नहीं लग रहा है, ऐसे कंडीशन में लोन लेना यहाँ पे तुरंत मिलेगा, लेकिन सेव नहीं है। अगर आप एक सेव लोन लेना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊंगा जो कौन सा कंपनी से आप लोन लेना है, ठीक है। तो ऐसे मेरे आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कर सकते हो, वहां पे एक नहीं मैंने बहुत सारा लिंक आप लोगों को प्रोवाइड करवाया है और सब में मैंने ये बताया है कि जो जितने भी कंपनी है ना वो एनबीएफसी से रजिस्टर्ड कंपनी है, फुल्ली सर्टिफाइड है, गवर्नमेंट के अंदर रह के काम करता है। और वैसे कंपनी से लोन लेने से आपको क्या बेनिफिट होता है पता है कि कभी भी आपको दिक्कत नहीं होगा, परेशानी आपको नहीं होने वाला है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाता हूँ कि आप क्या करें, मेरे वीडियो सेक्शन को चेक कीजिए। वहाँ पे देखिए मैंने अभी हाल फिलहाल में बहुत सारा वीडियो आप लोगों को अपलोड करके दिया है, जिसमें इमरजेंसी लोन कैसे कर कर लिया जाए वो बताया है, No CIBIL Score पर लोन कैसे कर कर लिया जाए वो भी बता रखा है। सिर्फ पैन कार्ड, आधार कार्ड नहीं है, सिर्फ पैन कार्ड है तो अब लोन कैसे मिलेगा उसके बारे में भी बताया। देखिए खराब CIBIL Score, अब बहुत जन का ये भी कमेंट आता है कि सर मेरा जो CIBIL Score है वो खराब हो चुका है, अच्छा तो है नहीं क्योंकि दो तीन कंपनी से मेरा ओवरड्यू चला गया है और एनबीएफसी रजिस्टर्ड कंपनी से लोन लिए, पेमेंट नहीं कीजिएगा तो CIBIL Score खराब हो जाएगा। अब जिनका भी CIBIL Score खराब हो चुका है उनको भी इमरजेंसी आ जाता है, उनको भी लोन लेने का जरूरत पड़ जाता है। इसीलिए मैंने इस वीडियो में बताया कि खराब CIBIL Score पर लोन कैसे ले, ठीक है, वो भी बताया। या अभी यहाँ पे देखिए इस वीडियो को, को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे मैंने क्या बताया, five loan apps no CIBIL, यानी कि पांच ऐसे loan ऐप्स बताएं जहाँ पे सिबिल का रिक्वायरमेंट नहीं है। तो अनेक प्रकार का वीडियो मैंने अपलोड किया है और लगातार मैं अपलोड करते रहता हूँ, लेकिन आपको इन्हीं loan app से लोन लेना है जो कि एनबीएफसी से रजिस्टर हो, गवर्नमेंट से सर्टिफाइड हो। ऐसे लोन कंपनी से कभी भी लोन लेना आपको नहीं चाहिए। यकीन मानिए अगर आप एक बार लोन ले लेंगे तो आप इनके जाल में फंस रहे हैं और आपको मतलब ब्लैकमेलिंग जैसा अनेक प्रकार का जो अभी आप पढ़ रहे हैं न्यूज में या यूट्यूब पर देख रहे हैं, उन सभी का जो दिक्कत हो रहा है ना, उस प्रकार का आपके साथ भी हो सकता है। तो इसीलिए मैंने फ्रेंड ये वीडियो बनाया हूं ताकि आप लोग को जानकारी पहुंच सके, ठीक है। जो इस तरह के लोन ऐप्स जो प्ले स्टोर पर अवेलेबल हैं, उस लोन ऐप से आपको लोन नहीं लेना है। फिलहाल तो मैंने लेके आप लोगों को दिखाया विथ proof, इसलिए दिखाया क्योंकि मैं इन लोगों से सक जाऊंगा। अगर मुझे यहाँ पे ज़्यादा हरासमेंट करता है या कोई परेशानी होता है तो मैं आप लोगों को उसके बारे में भी यहाँ पे वीडियो बना के दूंगा, जो आखिर ये जो लोन ऐप से किस प्रकार से परेशान करता है। लेकिन मेरा काम है आप लोगों को यहाँ पे फेक लोन ऐप्स के चक्कर में जो है नहीं पड़ने देना, ठीक है। इसीलिए मैं जितने भी प्रकार से कोशिश करता हूँ, हर एक वीडियो में आप लोगों को कहता हूँ और रिक्वेस्ट करते रहता हूँ कि फेक लोन ऐप से बचिए, सात दिन वाले लोन ऐप से बचिए, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर कुछ यही इन्फॉर्मेशन था जो मैंने आप लोगों को शेयर किया और मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। और इस वीडियो रिलेटेड कोई भी सवाल अगर आपके मन में है तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर पूछिएगा। और जो भी लोग आप हमसे डायरेक्टली जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम का भी लिंक मैंने दे रखा है, वहां से डायरेक्टली आप हमसे जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।